उद्योगपति रतन टाटा पंचतत्व में विलीन हो चुके हैं। उनके निधन के बाद उद्योग जगत में एक ऐसा खाली स्थान बना है जिसे भर पाना भारत के लिए फिलहाल मुमकिन होता नहीं दिख रहा है। भारत ने सच्चे मायनों में रतन टाटा के रूप में अपने एक रत्न को खो दिया है। जब अंतिम यात्रा निकली तो बड़ी संख्या में लोग नम आंखों के साथ उन्हें अंतिम विदाई देने के लिए पहुंचे थे। न सिर्फ आम जनता थी बल्कि कई मशहूर हस्तियां भी पहुंची अंतिम दर्शन के लिए। और इसी बीच उनके कॉन्वॉय में पुलिस की गाड़ी के पीछे जो एक लड़का नजर आया बाइक पर सवार होकर, उसका जिक्र बहुत ज़रूरी हो जाता है क्योंकि ये शख्स ब्लड रिलेशन नहीं है इसका रतन टाटा के साथ। बहुत सारे लोग सवाल कर रहे हैं कि बाइक पर सवार ये लड़का आखिर कौन है जो कि रतन टाटा के पार्थिव शरीर के आगे आगे उनके साथ जा रहा है। क्यों ये इतना भावुक है, क्यों ये बार बार रो रहा है? आपको बता दें, इस लड़के का नाम है Shantanu Naydu. इकतीस साल इसकी उम्र है और रतन टाटा इसे अपना यंग असिस्टेंट कहा करते थे, अपना दोस्त कहा करते थे। इन दोनों की कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर बीच-बीच में आती रहती थी। जब रतन टाटा बीमार होते तो शांतनु उनके पास होता, जब कोई पर्व त्यौहार होता तब भी शांतनु रतन टाटा के पास होता और कई तस्वीरें इन दोनों की सोशल मीडिया पर कई बार हमने देखी हैं। आपको बता दें शांतनु के बारे में, शांतनु फिलहाल इकतीस साल के हैं, लेकिन जब ये 21 साल के थे, यानी कि आज से 10 साल पहले 2014 में पहली बार रतन टाटा और शांतनु की मुलाकात हुई थी। तब शांतनु ने एक डिवाइस बनाया था, जिस डिवाइस का काम था कि सड़कों पर जो आवारा कुत्ते होते हैं, जो गाड़ियों के चपेट में आ जाते हैं, तो उन्हें एक्सीडेंट से कैसे बचाया जाए, उसके लिए एक कॉलर बनाया था शांतनु ने। और शांतनु की इसी सोच ने रतन टाटा को प्रभावित किया, जिसके बाद रतन टाटा ने शांतनु को अपनी टीम का हिस्सा बना लिया था। Shantanu Naydu ने अपने लिंक्डइन पोस्ट पर अपनी इस दोस्ती के बारे में लिखा। उन्होंने लिखा कि इस दोस्ती ने मेरे अंदर जो खालीपन पैदा किया है, मैं बाकी जिंदगी उसे भरने की कोशिश में बिता दूंगा। प्यार के लिए दुख की कीमत चुकानी पड़ती है। अलविदा मेरे प्यारे लाइट हाउस। जी हाँ, रतन टाटा को वो लाइट हाउस हमेशा से कहते रहे हैं। उन्होंने एक पुरानी तस्वीर भी शेयर की है जिसमें वो दोनों साथ हैं। इस तरह की कई तस्वीरें हमने पहले भी सोशल मीडिया पर देखी हैं। शांतनु आज जब जा रहे थे अंतिम यात्रा में आगे आगे, कई बार वो बिलख बिलख कर रोते भी नजर आए। शांतनु को कई जिम्मेदारियां भी दी गई हैं, खासकर किस स्टार्टअप में निवेश करना है, इस बात की जानकारी और इसे लेकर सुझाव शांतनु रतन टाटा को दिया करते थे।